दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Mahatma Jyotiba Phule Rohilkhand Universityiversity Bareilly उत्तर प्रदेश के BSc first year first semester botany के पेपर को सॉल्व करेंगे, जो कि हाल ही में संपन्न हुआ था। तो जिन स्टूडेंट के बीएससी फर्स्ट सेमेस्टर के एग्ज़ाम हो रहे हैं या फिर होने वाले हैं, उनके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर पेपर को देखें तो इसमें क्वेश्चन का जो पैटर्न है बहुत ही अच्छा पूछा गया है। तो आप सभी इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा और पूरा देखिएगा। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि बॉटनी का जो टाइटल है फर्स्ट सेमेस्टर का वो है माइक्रोबायोलॉजी एंड Plant Pathology, और इस पेपर में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं दिए गए थे, इसमें रिटन एग्जाम हुआ था जो कि 75 नंबर का था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नोट लिखा है attempt all the section as per instruction, यानी कि समस्त खंडों को निर्देशानुसार हल कीजिए। तो आपको हर एक सेक्शन को सॉल्व करना है। आइए देखते हैं, पहले चलते हैं सेक्शन ए की ओर। तो सेक्शन ए में दिया हुआ है कि attempt all 5 question, each short question carry 3 marks, यानी कि आपको सभी 5 प्रश्न करने हैं और प्रत्येक अति लघुत्तरीय प्रश्न 3 अंक के हैं। तो एक क्वेश्चन 3 नंबर का है तो 5 क्वेश्चन हो गए 15 नंबर के, यानी कि सेक्शन ए में आपसे 15 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएँगे। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है what is vaccine, why do some vaccine require booster. तो क्वेश्चन में कह रहा है कि वैक्सीन क्या है, वैक्सीन की वास्तविक खुराक के बाद भी बूस्टर डोज की ज़रूरत क्यों पड़ती है। तो आइए देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। A vaccine is a biological preparation that provide active acquired immunity to particular infectious disease. तो यदि हम बात करें टीके की, तो यह बायोलॉजिकली रूप से तैयार किया गया एंटीजन होता है जो कि हमारे एक्वायर्ड इम्यूनिटी को बढ़ाता है, यानी कि जो हम प्रतिरक्षा तंत्र बाहर से ग्रहण करते हैं वह उसको सक्रिय करता है। A vaccine typically contain an agent that resemble a disease causing micro organism and is often made from weak और killed form of the microbe, its toxin और वन ऑफ द surface protein. तो जो वैक्सीन होते हैं जनरली इनमें डिजीज़ कॉजिंग जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनको कमज़ोर करके या फिर उनको मार करके या फिर उन माइक्रो ऑर्गेनिज्म से उत्पन्न होने वाले जो टॉक्सिक पदार्थ है उन्हीं से तैयार किया जाता है। The administration of vaccine is called vaccination. और टीका लगाने की जो प्रक्रिया होती है उसे हम बोलते हैं टीकाकरण और इंग्लिश में बोलते हैं vaccination. Vaccination is the most effective method of preventing infectious disease, यानी कि जो टीकाकरण है वह सबसे अच्छा तरीका है जो संक्रामक रोग है उनसे बचने का।
The terms vaccine and vaccination are derive from variolae vaccinae. Vaccine और वैक्सीनेशन शब्द की उत्पत्ति हुई है वेरियोली वैक्सीनी से। The term was given by Edward Jenner who both develop the concept of vaccines and create the first vaccine to donate cow pox. यदि हम बात करें टर्म वैक्सीन की, तो टर्म वैक्सीन देने वाले वैज्ञानिक एडवर्ड जेनर थे और इन्होंने ही सबसे पहले वैक्सीन की खोज की थी, यानी कि सबसे पहला वैक्सीन इन्होंने ही बनाया था और वो वैक्सीन था काउ पॉक्स के लिए। The science of vaccine development and production is termed vaccinology. तो विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत वैक्सीन का निर्माण किया जाता है या फिर वैक्सीन का प्रोडक्शन किया जाता है, उसे हम बोलते हैं वैक्सीनोलॉजी। तो यहाँ पर बात हुई वैक्सीन की। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा हुआ था कि बूस्टर डोज की ज़रूरत क्यों पड़ती है। A booster dose is an extra administration of a vaccine after an earlier dose. तो जो बूस्टर डोज है यह एक एक्स्ट्रा वैक्सीनेशन डोज है जो कि प्रारंभिक अवस्था में वैक्सीन देने के बाद दिया जाता है। After initial immunization a booster provide a re exposure to the immunizing agent. तो प्रारंभिक अवस्था में जो हमारा रोग प्रतिरोधक क्षमता है जो कि एंटीजन द्वारा बढ़ाया गया था, उसे और भी एक्सपोज कर देता है, यानी कि उसकी क्रियाशीलता को और भी बढ़ा देता है, इसलिए बूस्टर डोज दिए जाते हैं। जैसा कि आप इस समय देख रहे हैं कि जो कोविड नाइन्टीन का केस था इसमें भी बूस्टर डोज दिए जा रहे हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की ओर। क्वेश्चन नंबर टू है व्हाट आर इंडोजोइक एल्गी, यानी कि इंडोजोइक शैवाल किसे कहते हैं। Algae that live in the aquatic animals it is called endozoic algae or are endozoophytes. तो ऐसे शैवाल जो कि जलीय जीवों के अंदर रहते हैं उन्हें हम इंडोजोइक एल्गी या फिर इंडोजूफाइट्स भी कहते हैं। यदि हम एग्जाम्पल के रूप में लें, जू क्लोरेला एक ऐसा एल्गी है जो कि हाइड्रा के बॉडी के अंदर रहता है, तो आप इसको याद रखिएगा इस एग्जाम्पल को। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्ड है what is the working of autoclave, यानी कि ऑटोक्लेव किस तरह से कार्य करता है। तो यदि हम बात करें वर्किंग प्रिंसिपल ऑफ ऑटोक्लेव की, it is also called steam sterilizer. तो ऑटोक्लेव को हम स्टीम स्टरलाइज़र भी कहते हैं क्योंकि इसमें भाप विधि द्वारा हम जितने भी लैब में पाए जाने वाले औजार हैं उनको स्टरलाइज करते हैं। तो आप सभी स्टरलाइजेशन जानते होंगे। स्टरलाइजेशन का मतलब होता है कि किसी भी इंस्ट्रूमेंट को यानी कि किसी भी औजार को उसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म से मुक्त करना, यानी कि उस पर पाए जाने वाले जितने भी सूक्ष्म जीव हैं उनको नष्ट करना। Autoclave are basically machine that create an artificial environment of high heat and pressure. तो यदि हम बात करें ऑटोक्लेव की, तो ऑटोक्लेव एक प्रकार का ऐसा मशीन है जिसमें कि हायर प्रेशर और टेम्परेचर पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म को नष्ट किया जाता है और यही वर्किंग प्रिंसिपल है ऑटोक्लेव का। तो यहाँ पर हमें आंसर में बहुत ज़्यादा नहीं लिखना है क्योंकि आपका जो क्वेश्चन है वो शॉर्ट टाइप है, तो बस थोड़े से ही वर्ड में आपको आंसर देना है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर है, who was professor M O P Iyengar and his contribution in botany. यानी कि professor M O P Iyengar कौन थे और उनका वनस्पति विज्ञान में क्या योगदान है। तो यदि हम बात करें professor M O P Iyengar, जिनका जन्म 15 दिसंबर 1886 में हुआ था और इनकी मृत्यु हुई थी 10 दिसंबर उन्नीस को। He was a prominent Indian botanist and phycologist who researched the structure, cytology, reproduction and taxonomy of algae. तो ये हमारे भारत के ऐसे जीव विज्ञान शास्त्री थे जिन्होंने फाइकोलॉजी यानी कि शैवाल विज्ञान पर अध्ययन किया और उसी के साथ साथ शैवालों के स्ट्रक्चर, उनके साइटोलॉजी, रिप्रोडक्शन, टैक्सोनॉमी, इन सभी पर अध्ययन किया। He is known as the father of Indian phycology O R R father of algaeology in India. इन्हें भारत के शैवाल विज्ञान का जनक भी कहा जाता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, फादर ऑफ इंडियन फाइकोलॉजी किसे कहा जाता है, तो एम ओ पी अयंगर को। तो अगर आप इनके बारे में डिटेल से जानना चाहते हैं तो इस टॉपिक से रिलेटेड मैंने अलग से वीडियो बनाया हुआ है, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आप उस लिंक पर क्लिक करके वीडियो को देख सकते हैं। और इन्हीं के साथ साथ मैंने और भी जो फेमस इंडियन बॉटनिस्ट हुए हैं उन पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, तो आप ज़रूर उन वीडियो को देखें, आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव है, what is organic farming, how does it help in environment. यानी कि जैविक खेती क्या है, इस तरह की खेती वातावरण को स्वच्छ एवं स्वस्थ बनाए रखने में कैसे मदद करती है। Organic farming is the European Union more commonly known as ecological farming O R R biological farming. तो यदि हम बात करें ऑर्गेनिक फार्मिंग की तो इसे हम इकोलॉजिकल फार्मिंग या फिर बायोलॉजिकल फार्मिंग भी कहते हैं। Organic farming is an agriculture system that use fertilizer of organic origin such as compost manure, green manure and bone meal and place emphasis on technique such as crop rotation and companion planting. तो यदि हम बात करें ऑर्गेनिक फार्मिंग की तो ये एक एग्रीकल्चरल सिस्टम है जिसमें कि फर्टिलाइज़र के रूप में ऑर्गेनिक कंपोनेंट को यूज़ किया जाता है, जैसे कि जीव जंतुओं के मल, जैसे कि गाय के गोबर, इसके अलावा पौधों के जो पेड़ पत्तियां हैं उनको सड़ा गला कर, या फिर जो ह्यूमन सीवेज को ट्रीट करके सीवेज स्लग प्राप्त होते हैं उनको यूज़ किया जाता है ऑर्गेनिक फार्मिंग में।
तो दोस्तों यहाँ पर हमने सेक्शन ए के फाइव क्वेश्चन को सॉल्व किया। इसके अलावा और भी सेक्शन है, सेक्शन बी और सी, जिन्हें हम अगले पार्ट में डिस्कस करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि मैं आगे के जो क्वेश्चन हैं उन पर वीडियो बनाऊं तो प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कमेंट करने और आपके लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं इस तरह के वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।